हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है DK अमेजिंग Knowledge पर। आज का टॉपिक है माता चंडी देवी के मंदिर के बारे में मजेदार और रोचक तथ्य और कुछ अनोखी जानकारियाँ। अगर यह जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो शुरू करते हैं। एक, चंडिका देवी को चंडी देवी के नाम से भी जाना जाता है। यह महिला शक्ति की देवी के रूप में काफी पूजनीय है। ऐसा माना जाता है कि यह देवी दानवों का नाश करती है और धर्मनिष्ठ वो आस्था से भरे लोगों का उद्धार करती है। इस क्षेत्र में ऐसे दो मंदिर हैं जो चंडिका देवी को समर्पित है। दो, चंडी देवी मंदिर उत्तराखंड राज्य के हरिद्वार में स्थित है। चंडी देवी का मंदिर हिंदुओं का एक प्रसिद्ध मंदिर है। चंडी देवी मंदिर हिमालय की सबसे दक्षिणी पर्वत श्रृंखला शिवालिक पहाड़ियों के पूर्वी शिखर पर नील पर्वत के ऊपर स्थित है। यह मंदिर हरिद्वार के भीतर स्थित पंच तीर्थ पांच तीर्थ में से एक है। यह देश के प्रसिद्ध धार्मिक स्थलों में गिना जाता है। चंडी देवी मंदिर बावन शक्तिपीठों में से एक है। तीन, चंडी देवी मंदिर सिद्ध पीठ के रूप में अत्यधिक पूजनीय है। माना जाता है कि यह एक ऐसा स्थल है जहां सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं, जिसके कारण देश के कोने-कोने से श्रद्धालु अपनी मन्नतें लेकर देवी के दरबार में आते हैं। यह हरिद्वार में स्थित तीन पीठों में से एक है। अन्य दो पीठ मनसा देवी मंदिर और माया देवी मंदिर हैं। चार, माना जाता है कि चंडी देवी मंदिर का निर्माण सन उन्नीस सौ उनतीस में कश्मीर के राजा सुचत सिंह ने कराया था, लेकिन इसके साथ ही लोगों का यह भी मानना है कि मंदिर में मौजूद मूर्ति आठवीं शताब्दी में आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित की गई थी। आदि शंकराचार्य हिंदू धर्म के सबसे महान पुजारियों में से एक थे। मंदिर को नील पर्वत के तीर्थ के रूप में भी जाना जाता है, जो हरिद्वार के भीतर स्थित पांच तीर्थों में से एक है। पाँच, देवी चंडी को चंडिका के रूप में भी जाना जाता है, जो इस मंदिर की प्रमुख देवी हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार बहुत समय पहले शुंभ और निशुंभ नामक राक्षसों ने स्वर्ग के देवता इंद्र के राज्य पर कब्जा कर लिया था और देवताओं को स्वर्ग से फेंक दिया था। देवताओं द्वारा गहरी प्रार्थना के बाद पार्वती ने चंडी के रूप को धारण किया और राक्षसों के सामने प्रकट हुई। छह उस असाधारण महिला की सुंदरता से चकित होकर शुंभ ने उनसे शादी करने की इच्छा जताई। इनकार किए जाने पर शुंभ ने अपने राक्षस प्रमुख चंदा और मुंडा को उसे मारने के लिए भेजा, लेकिन वे देवी चामुंडा द्वारा मारे गए। फिर शुंभ और निशुंभ ने मिलकर चंडिका को मारने की कोशिश की, लेकिन देवी के हाथों दोनों राक्षस मारे गए। सात इसके बाद चंडिका ने नील पर्वत के ऊपर थोड़ी देर आराम किया था। माना जाता है कि इसी स्थान पर बाद में एक मंदिर बनाया गया। इसके अलावा पर्वत श्रृंखला में स्थित दो चोटियों को शुंभ और निशुंभ कहा जाता है। आठ माना जाता है कि चंडी देवी मंदिर की विशेषता ही उसे खास बनाती है, जिसके कारण दूर दूर से श्रद्धालु ऊँचे पर्वत पर स्थित इस मंदिर को देखने आते हैं। नौ आपको बता दें कि चंडी देवी को काली देवी की तरह माना जाता है और प्रायः इनके उग्र रूप की पूजा की जाती है। दस अश्विन और चैत्र मास की की शुक्ल प्रतिपदा से नवरात्र में चंडी पूजा विशेष समारोह के द्वारा मनाई जाती है। ग्यारह पूजा के लिए ब्राह्मण के द्वारा मंदिर के मध्य स्थान को गोबर और मिट्टी से लीप कर मिट्टी के एक कलश की स्थापना की जाती है। बारह हरिद्वार में कुंभ मेले के दौरान श्रद्धालु चंडी देवी मंदिर में देवी का आशीर्वाद लेने के लिए जरूर आते हैं। तेरह चंडी देवी मंदिर के पास हनुमान जी की माता अंजना का मंदिर स्थित है और चंडी देवी मंदिर में आने वाले भक्त इस मंदिर भी जरूर जाते हैं। चौदह मनसा और चंडी देवी पार्वती के दो रूप हमेशा एक दूसरे के करीब रहती हैं। मनसा का मंदिर बिल्व पर्वत पर गंगा नदी के विपरीत तट पर दूसरी ओर है। पंद्रह चूंकि चंडी देवी का मंदिर मन्नतें पूरी करने के लिए जाना जाता है। यही कारण है कि अन्य मंदिरों की अपेक्षा इस मंदिर में भारी भीड़ जुटती है। सोलह पर्वत पर स्थित यह मंदिर अपनी लोकप्रियता के साथ ही पहाड़ के मनोरम दृश्यों के लिए भी प्रसिद्ध है। सत्रह चंडी देवी मंदिर का संचालन महंत द्वारा किया जाता है, जो मंदिर के पीठासीन हैं। यह मंदिर सुबह पाँच बजे के बाद खुलता है और रात में आठ बजे बंद होता है। मंदिर खुलने के बाद यहाँ सबसे पहले सुबह साढ़े पाँच बजे चंडी देवी की आरती की जाती है। सुबह की आरती के बाद दिन भर पूजा पाठ और दर्शन का कार्य चलता रहता है। अठारह अगर आप चंडी देवी मंदिर के दर्शन की योजना बना रहे हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फरवरी से अक्टूबर के बीच यहाँ जाना अधिक सुविधाजनक होता है। चूँकि उत्तराखंड पर्वतीय इलाका है, इन महीनों में यहाँ ज्यादा बर्फबारी भी नहीं होती है और न ही मंदिर जाने का रास्ता ब्लॉक होता है, इसलिए आप सर्दियाँ शुरू होने से पहले या खत्म होने के बाद और बरसात का मौसम शुरू होने से पहले चंडी देवी मंदिर के दर्शन के लिए जा सकते हैं। 19 चंडी देवी मंदिर के पास कई और मंदिर है। गौरी शंकर मंदिर, काली मंदिर, नीलेश्वर मंदिर, मनसा देवी मंदिर और दक्ष मंदिर, जहां चंडी देवी मंदिर से कार या बस से भी जा सकते हैं। दोनों के लिए एक साथ टिकट खरीदना संभव है। आप पैदल या रिक्शा से भी हर की पौड़ी की यात्रा कर सकते हैं। चूँकि सभी मंदिरें आसपास हैं, इसलिए चंडी देवी मंदिर के साथ इन मंदिरों के दर्शन करना लाभकारी माना जाता है। 20 यह मंदिर हरिद्वार से 6 किलोमीटर दूर एक पहाड़ी पर बसा है। चंडी देवी मंदिर हर की पौड़ी से 4 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मंदिर तक पहुंचने के लिए या तो चंडी घाट से तीन किलोमीटर ट्रैकिंग मार्ग से आना पड़ता है और कई चरणों की चढ़ाई करके या हाल ही में शुरू की गई रोपवे केबल कार पर चढ़कर मंदिर तक पहुंचते हैं। तीर्थयात्रियों की सुविधा के लिए चंडी देवी उड़न खटोला के नाम से जानी जाने वाली रोपवे सेवा की शुरुआत की गई है और यह तीर्थयात्रियों को निकटवर्ती मनसा देवी मंदिर में भी पहुंचाती है। 21 रोपवे नाजियाबाद रोड पर गौरी शंकर मंदिर के पास स्थित निचले स्टेशन से तीर्थयात्रियों को 2900 मीटर 9500 फीट की ऊंचाई पर।
स्थित चंडी देवी मंदिर तक ले जाता है। रोपवे मार्ग की कुल लंबाई लगभग 740 मीटर 2430 फीट और ऊंचाई 208 मीटर 682 फीट है। पहाड़ी के दूसरी ओर घने जंगल हैं और रोपवे गंगा नदी और हरिद्वार के सुंदर दृश्य को दर्शाता है। 22 चंडी देवी मंदिर हरिद्वार से 6 किलोमीटर, ऋषिकेश से 30 किलोमीटर, दिल्ली से 215 किलोमीटर, देहरादून से 60 kilometre, Jolly Grant airport, Dehradun से 35 किलोमीटर, मसूरी से पचानवे किलोमीटर दूर है। यदि आप हवाई जहाज़ से आना चाहते हैं तो आप देहरादून एयरपोर्ट आ सकते हैं। फिर वहां से टैक्सी या बस द्वारा हरिद्वार पहुंचकर चंडी देवी मंदिर जा सकते हैं। तेईस। यदि आप बस से आना चाहते हैं तो दिल्ली, देहरादून और ऋषिकेश से बसें आती हैं। आप हरिद्वार पहुंचकर वहां से चंडी देवी मंदिर जा सकते हैं। चौबीस। ट्रेन से आप हरिद्वार स्टेशन पहुंच सकते हैं, फिर वहां से चंडी देवी मंदिर जा सकते हैं। पच्चीस। आपको बता दें कि हरिद्वार से चंडी देवी मंदिर पहुंचने में लगभग एक घंटा लगता है। यदि आप पैदल नहीं चलना चाहते हैं तो रोपवे से पाँच से दस मिनट में मंदिर पहुंच सकते हैं। ऐसी और जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहे और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।